हेलो फ्रेंड्स, हमारी हरियाणा की सीरीज चल रही है तो हम इसको इस इसके अंदर एक कड़ी और जोड़ते हुए आज हम आगे बढ़ते हैं। आज हम पंचायती राज के बारे में पढ़ेंगे। बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये। इसके अंदर से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं और हर टाइप के एग्जाम के अंदर इस टाइप इसके अंदर से क्वेश्चंस आते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आज हम अपना टॉपिक नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, पंचायती राज व्यवस्था। अगर आपको स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगे तो इन्हें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, now let's start. Friends, हमारा आज का टॉपिक है पंचायती राज व्यवस्था। तो इसमें देखिए, मैं आपको इससे रिलेटेड जो और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होंगे मैं आपको साथ साथ बताती जाऊंगी। तो इसके साथ साथ जो अच्छे क्वेश्चंस होंगे, तो देखिए जो पंचायती राज व्यवस्था है उसे दूसरे नाम से भी जाना जाता है। इसका ना, दूसरा नाम क्या है? स्थानीय स्वशासन। इसे स्थानीय स्वशासन भी कहा जाता है। स्थानीय स्वशासन क्या होता है? स्थान के लोगों के का खुद का शासन, यानी कि जिस एरिए के लोग हैं उन लोगों के द्वारा, वहाँ के लोगों के द्वारा खुद का बनाया हुआ जो शासन होता है वो स्थानीय स्वशासन कहलाता है। कई बार एग्जाम में पंचायती राज की जगह इसे स्थानीय स्वशासन भी बोला जाता है, तो इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अब देखिए, अगर ये पूछा जाए कि स्थानीय स्वशासन का जनक कौन है, तो इसके जो जनक है वो कौन है? लॉर्ड रिपन है। लेकिन अब इसे सिर्फ रिपन के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि जो लॉर्ड था वो अंग्रेजों के, जब अंग्रेजों, हम भारत अंग्रेजों का गुलाम था उस समय लॉर्ड लगाया जाता था, लेकिन अब सिर्फ रिपन है, क्योंकि अब हम अंग्रेजों के चंगुल से आज़ाद हो चुके हैं, अब हम स्वतंत्र भारत के नागरिक हैं, तो अब सिर्फ रिपन बोला जाएगा। रिपन ने 1882 में ग्राम बोर्ड की स्थापना की थी। ग्राम बोर्ड, देखिए जो पंचायत है वो क्या है, गांव से ही संबंधित होती है। तो जो ग्राम बोर्ड की जो स्थापना की थी वो किसने की थी? रिपन ने की थी 1882 में। आपको ये सन भी याद रखना है। और उस समय लोगों ने उन्हें उदारवादी रिपन कहा था। उदारवादी रिपन क्यों कहा था? क्योंकि उन्होंने सबसे पहले गांव के लोगों की सुध ली थी। सबसे पहले उन्होंने गांव के लोगों की भलाई के लिए, उनको आगे बढ़ाने के लिए ग्राम बोर्ड की स्थापना की थी। अब इसी से रिलेटेड इसके साथ ही एक क्वेश्चन और आता है कि 1881 में भारत की जो सब, सबसे पहले नियमित जनगणना हुई थी वो कब हुई थी? 1881 में हुई थी। साथ साथ जो क्वेश्चंस आएंगे वो मैं आपको साथ साथ क्लियर कराती जाऊंगी। अब आगे देखिए, 2 अक्टूबर 1959 को आपको डेट याद रखनी है। अब देखिए इस दिन क्या हुआ था। सेकेंड अक्टूबर 1959 को भारत में पहली पंचायत राज व्यवस्था आई थी। कहाँ पर? राजस्थान राज्य के नागौर नामक जिले के अंदर भारत में सबसे पहली पंचायती राज व्यवस्था आई थी। और दूसरे नंबर पर, इसके साथ साथ मैं बता रही हूँ, दूसरे नंबर पर कौन सी आई थी? दूसरे नंबर पर 11 अक्टूबर 1959 को। देखिए इसके दो दिन बाद, सॉरी नाइन, नौ दिन बाद ही, दो अक्टूबर को तो आई थी पहली और 11 अक्टूबर को आई थी 1959। ईयर सेम है दोनों का। भारत में दूसरी पंचायत व्यवस्था आई थी आंध्र प्रदेश में। देखिए पहली और दूसरी आपको ये याद रखनी है। उसके बाद तो देखिए धीरे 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 करके हर राज्य के अंदर आ गई थी। तो पहली आई थी 2 अक्टूबर 1959 को राजस्थान के नागौर जिले में, और जो सेकंड आई थी वो कहाँ आई थी? आंध्र प्रदेश में 11 अक्टूबर 1959 को आई थी। अब देखिए इससे रिलेटेड अब और क्वेश्चन देखिए। अब जिस समय नागौर, राजस्थान में नागौर जिले में जब पंचायत आई थी उस समय वहाँ हमारे देश की सरकार कौन थी? उस समय पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की सरकार थी। और उन्होंने क्या कहा था, ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है। नेहरू जी ने कहा था आज गांधी जी के राम राज्य का सपना पूरा हो गया है। तो क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाता है कि गांधी जी किस प्रकार के राज्य की का सपना करते थे, तो कौन सा किस प्रकार राज्य का सपना लेते थे? वो राम राज्य का सपना लेते थे। तो आपको ये याद रखना है, गांधी जी, नेहरू जी ने ये बात कही थी कि आज गांधी जी के राम राज्य का सपना पूरा हो गया है। और नेहरू जी अपने साथ ला कार्जूलियस को लेकर आए थे। कहाँ से लाए थे? फ्रांस से लेकर आए थे। अब देखिए ला कार्जूलियस कौन थे? जो राज ला कार्जूलियस थे वो चंडीगढ़ के वास्तुकार थे, यानी कि जो चंडीगढ़ बनाया था वो कितना किन्होंने बनाया था? ला कार्जूलियस ने बनाया था। और अनुच्छेद 40 के अंदर, अनुच्छेद 40 के अंदर सबसे पहले इसको पंचायत राज व्यवस्था को सबसे पहले स्थान दिया गया था, लेकिन बाद में इसे बदल दिया गया था। सबसे पहले स्टार्टिंग में अगर पूछा जाता है तो पंचायत राज व्यवस्था को अनुच्छेद 40 के अंदर इसे स्थान दिया गया था। यहाँ तक आपको I hope सभी को समझ में आ गया होगा। अब देखिए, अब आती हैं इससे पंचायत राज व्यवस्था से संबंधित कुछ समितियाँ आती हैं। कुछ लोगों ने इससे रिलेटेड कुछ समितियां आई थी। तो मुख्य समितियां कौन कौन सी थी? सबसे पहले आई थी बलवंत राय मेहता समिति। देखिए समिति यानी कि पंचायत राज व्यवस्था से संबंधित कुछ बैठक बिठाई गई थी, कुछ संगठन बनाए गए थे। अब उन्होंने सभी ने अपने अपने विचार प्रस्तुत किए थे पंचायत से संबंधित। तो सबसे पहली जो समिति आई थी वो थी बलवंत राय मेहता समिति। ये कब आई थी? 1957-58 में आई थी। अब देखिए जो बलवंत राय मेहता की जो समिति आई थी उन्होंने क्या क्या सिफारिश की थी। तो इन्होंने सबसे पहले क्या कहा था कि जो पंचायत है उसके अंदर तीन स्तर होने चाहिए। उन्होंने त्रिस्तरीय सिफारिश की डिमांड की थी। तीन स्तर में कौन कौन से आते हैं? निम्न स्तर, मध्य स्तर और शीर्ष स्तर। निम्न स्तर, मध्य स्तर और शीर्ष स्तर। अब देखिए निम्न, मध्य और शीर्ष क्या है। निम्न स्तर होता है जो ग्राम, जो गांव से संबंधित, जो गांव तक संबंधित होता है, गांव से रिलेटेड होता है, उसे ग्राम पंचायत कहा जाता है। और ग्राम पंचायत का जो मुखिया होता है उसे सरपंच कहा गया था, मुखिया या सरपंच कहा गया था। सेकंड नंबर पे आता है पंचायत समिति। पंचायत समिति का मुखिया कौन था? उसे प्रमुख कहा गया था। और जो थर्ड नंबर यानी जो सबसे ऊपर थी, शीर्ष स्तर पर थी, उसे जिला परिषद कहा गया था। और जो जिला परिषद का मुखिया था उसे अध्यक्ष या चेयरमैन कहा गया था। तो जो निम्न स्तर के जो ग्राम पंचायत के जो मुखिया का चुनाव होता है वो प्रत्यक्ष रूप से होता है, यानी कि लोगों के द्वारा होता है, जनता के द्वारा होता है। लेकिन जो पंचायत समिति का मुखिया होता है और जो जिला परिषद का मुखिया होता है उनका अप्रत्यक्ष रूप से, यानी कि इनका दोनों के चुनाव कैसे होते हैं, इनके आपस में ही लोग, इनके जो पंचायत के लोग होते हैं वही आपस में मिलकर यहाँ के मुखिया का चुनाव कर लेते हैं, उसमें लोगों का कोई रोल नहीं होता है। तो आपको ये चीज़ अच्छे से ध्यान रखनी है कि जो निम्न स्तर है, यानी कि जो ग्राम पंचायत है उसका मुखिया का जो चुनाव होता है वो कैसे होता है, प्रत्यक्ष रूप से होता है। सरपंच का जो चुनाव होता है वो प्रत्यक्ष रूप से होता है, लेकिन जो अध्यक्ष, चेयरमैन या प्रमुख जो होते हैं वो उनका क्या है, अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव होता है। वो अपने इसके अंदर से ही उसको गांव जो सरपंच पंच हैं, सरपंच है, वो सारे आपस में मिलकर ही उनका चुनाव करते हैं। तो सबसे पहली आई थी बलवंत राय मेहता समिति 1957 में, इन्होंने त्रिस्तरीय लेवल की इन्होंने सिफारिश की थी। ओके, आगे अब चलते हैं, सेकंड नंबर पर आई थी अशोक मेहता समिति। देखिए यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि ऐसी कौन सी समिति सबसे पहली समिति थी जिन्होंने त्रिस्तरीय सिफारिश की थी, तो कौन सी थी? बलवंत राय मेहता समिति जो 1957 में आई थी। नेक्स्ट आती है अशोक मेहता समिति। अशोक वो भी मेहता है, ये भी है, आपको ध्यान रखना, ये बलवंत राय है और ये अशोक मेहता है। अब देखिए अशोक मेहता समिति कब आई थी? 1977-78 में आई थी। इन्होंने दो स्तर की सिफारिश की थी। इन्होंने क्या कहा था, इन्होंने जो सेकंड नंबर का जो स्तर था उसे खत्म कर दिया था। इन्होंने एक तो मंडल पंचायत यानी जो ग्राम पंचायत है, जो निम्न स्तर था उसको इन्होंने मंडल पंचायत का नाम दे दिया था, और जो शीर्ष स्तर था वो जिला परिषद ही रहा था। इन्होंने बीच वाला जो लेवल था उसे खत्म कर दिया था, यानी कि जो मध्य स्तर था पंचायत समिति थी उसको इन्होंने खत्म कर दिया था। इन्होंने इसकी सिफारिश की थी। और वैसे देखिए जो पंचायत के जो होता है इनका पाँच साल का समय होता है, लेकिन इन्होंने चार वर्ष के कार्यकाल की डिमांड की थी। इन्होंने सिफारिश की थी कि जो इनका कार्यकाल है वो चार साल तक का होना चाहिए। ये अशोक मेहता समिति थी जिन्होंने दो स्तर की सिफारिश की थी, 1977 में आई थी, और इन्होंने जो सेकंड नंबर का जो लेवल था, स्तर था, उसे ख़त्म कर दिया था। इन्होंने ग्राम पंचायत को ही मंडल पंचायत का नाम दिया था और एक इन्होंने जिला परिषद की सिफारिश की थी। ओके, आगे अब देखिए नेक्स्ट आती है, देखिए नेक्स्ट आती है G B Rao, G B K Rao समिति। इसका नाम था जी बी के राव समिति। ये 1985 में आई थी। इन्होंने क्या थी, सत्ता की सिफारिश की थी। इन्होंने क्या कहा था कि जो पंचायत है उन्हें भी उनकी सत्ता मिलनी चाहिए, उनका उनका उन्हें हक मिलना चाहिए, उनकी आज़ादी की इन्होंने सिफारिश की थी। इन्होंने लेवल की कोई बात नहीं की थी। नेक्स्ट आती है जी एल एम सिंघवी समिति। एल एम का पूरा नाम क्या था, लक्ष्मी मल। देखिए एल से लक्ष्मी और एम से मल, लक्ष्मी मल सिंघवी समिति। जो लक्ष्मी मल सिंघवी समिति आई थी, वो कब आई थी? 1986-87 में आई थी। इन्होंने क्या कहा था? संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश की थी। अब इस यहाँ से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। साथ साथ जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आप उनका स्क्रीनशॉट लेते चलिए या वीडियो को पॉज कर कर देखिए। देखिए, अब यहाँ से क्वेश्चन क्या बनता है? एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है कि ऐसी कौन सी समिति थी जिसने सबसे पहले संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश की थी? तो सबसे पहले किसने की थी? सिंघवी समिति ने की थी। एल एम सिंघवी समिति ने सबसे पहले संवैधानिक, इससे पहले तीन समितियाँ आई थी। कौन कौन सी थी? अभी हमने पढ़ी थी बलवंत राय, अशोक मेहता और जी बी के राव। ये तीन समितियाँ आई थी। इन तीनों में से किसी ने भी संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश नहीं की। सबसे पहले सिंघवी समिति ने कहा था कि जो पंचायत है उसे संविधान की तरफ से दर्जा मिलना चाहिए, उसे भी संविधान में शामिल होने का हक मिलना चाहिए। और इसके अलावा इन्होंने क्या था, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश किसने की थी? सिंघवी समिति ने की थी। इसके अलावा उन्होंने क्या कहा था कि इन्होंने आय आया इससे आर्थिक से इकोनॉमिक से रिलेटेड भी बात कही थी कि जो पंचायत है उन्हें पैसा भी मिलना चाहिए। अगर पैसा नहीं होगा तो क्या पंचायत अपना कार्य नहीं कर पाएगी। तो पैसे की भी डिमांड सबसे पहले किसने की थी? सिंघवी समिति ने ही कहा था। और इन्होंने तीन स्तर को ही माना था, इन्होंने दो स्तर को नकार दिया था, तीन स्तर की इन्होंने सिफारिश की थी। और नेक्स्ट आती पी के वुगन समिति। पी के वुगन पुगन समिति कौन सी थी? ये एटीन नाइनटीन एटी नाइन के अंदर आई थी। इन्होंने क्या कहा था कि जो इन्होंने भी संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश की थी। इसके बाद जितनी भी समितियां आई सभी ने संविधान के अंदर इसे शामिल करने की बात कही थी। और इन्होंने क्या कहा था कि अगर समिति, अगर पंचायत को पैसा देना है तो पैसा कहाँ से आएगा? जब तक पंचायत के साथ राजनीतिक लोग नहीं होंगे, राजनीति जुड़ी नहीं होगी, तो उन्हें कहाँ से पैसा मिलेगा? तो इन्होंने क्या कहा था कि पंचायत को राजनीतिक लोगों को सा, के साथ जोड़ने की इन्होंने सिफारिश की थी। यानी कि पंचायत के अंदर राजनीति के लोग भी होने चाहिए, तभी वो आगे बढ़ सकता है, तभी वो प्रॉपर रूप से काम कर सकता है। तो ये सारी समितियां आई थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं एक बार आपको फिर से रिवाइज करवा रही हूँ। सबसे पहले आई थी बलवंत राय समिति, जो कब आई थी? 1957 के अंदर आई थी। इन्होंने क्या कहा था? इन्होंने तीन स्तर की सिफारिश की थी। ग्राम पंचायत सेकंड नंबर था, पंचायत समिति और थर्ड नंबर था जिला परिषद। इन तीनों की इन्होंने सिफारिश की थी। सेकंड नंबर पर आई, आई थी अशोक मेहता समिति, ये 1977 के अंदर आई थी। देखिए वो 57 में आई थी और ये 77 के अंदर आई थी। इन्होंने दो स्तर की सिफारिश की थी। इन्होंने जो सेकंड नंबर का जो स्तर था, जो लेवल था, उसे खत्म कर दिया था। इन्होंने दो स्तर की ज़्यादा सिफारिश की थी। उसके बाद आती है जी बी के राव समिति, ये 1985 के अंदर आई थी। इन्होंने क्या कहा था कि उसे सत्ता के उसे पावर मिलनी चाहिए, पंचायत को सत्ता मिलनी चाहिए, तभी वो खुलकर कार्य कर सकती है। उसके बाद सिंघवी समिति आई थी, ये 86 87 के अंदर आई थी। इन्होंने क्या कहा था, सबसे पहले सिंघवी समिति ने ही संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश की थी। और नेक्स्ट आई थी पी के वुगन समिति, ये 1989 के अंदर आई थी। इन्होंने भी संवैधानिक दर्जा और राजनीतिक लोगों को जोड़ने की सिफारिश इन्होंने सबसे पहले की थी। अब देखिए, जब इतने सारे लोगों की सिफारिश आने लगी तो इन, क्या किया गया, सेवेंटी थर्ड तिहत्तरवा जो संविधान संशोधन हुआ था 1992 के अंदर, देखिए 89 तक तो क्या है ये समितियां ही चल रही थी, आगे 92 के अंदर संवैधानिक दर्जा हुआ, तिहत्तरवा इसे संवैधानिक संविधान संशोधन कहा गया था और इसके अंदर क्या है पंचायती राज व्यवस्था को इसके द्वारा जोड़ दिया गया था। तो अगर पूछा जाता है कि पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा कौन से संशोधन में मिला था, तो कौन से मिला था, तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अंदर। कब हुआ था, ये नाइनटीन नाइनटी टू में हुआ था। इसके द्वारा पंचायत को क्या है संवैधानिक दर्जा दे दिया गया था और उस समय पी वी नरसिम्हा की सरकार थी। ये भी पूछा जा सकता है कि जब पंचायत को संवैधानिक दर्जा दिया गया था उस समय किसकी सरकार थी, तो पी वी नरसिम्हा राव की सरकार थी। अब यहीं से क्वेश्चन बनता है कि जो पीवी नरसिम्हा राव थे उन्हें भारत का चाणक्य, उन्हें क्या उपाधि दी गई थी, उन्हें आधुनिक भारत का चाणक्य की उपाधि दी गई थी। क्यों दी गई थी, क्योंकि जो पीवी नरसिम्हा राव थे उन्हें बारह भाषाओं का, ट्वेल्व लैंग्वेजेस का उन्हें क्या था, ज्ञान था, इसलिए उन्हें आधुनिक भारत का चाणक्य कहा गया था। और यहीं पे ये एक क्वेश्चन और बता रही हूँ मैं, हरियाणा का चाणक्य किसे कहा गया था, चौधरी भजन लाल को हरियाणा का चाणक्य की उपाधि दी गई थी। ओके, आगे अब देखिए चौबीस अप्रैल 1993 को भारत पंचायती राज व्यवस्था को भारत में मान्यता मिली थी। देखिए 1992 के अंदर जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था उसके अंदर क्या उसे संवैधानिक दर्जा दिया गया था, लेकिन भारत के अंदर जो पंचायती राज व्यवस्था को मान्यता मिली थी वो कब मिली थी, चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, nineteen ninety, twenty four April nineteen ninety three. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये वाली जो डेट है बहुत ही इंपॉर्टेंट, आपको अच्छे से याद रखनी है। चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, ट्वेंटी फोर अप्रैल 1993 को पंचायती राज व्यवस्था को भारत में मान्यता मिली थी और इसी कारण से 24 अप्रैल को हर साल पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 24 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है, पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। और यहीं भी मैं साथ में बता रही हूँ, हरियाणा के अंदर जो पंचायती राज व्यवस्था को मान्यता मिली थी वो कब मिली, 22 अप्रैल 1994। अगले साल देखिए दो दिन, दो साल दो दिन बाद 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को तो कब मिली थी, भारत में मिली थी, और 22 अप्रैल 1994 को हरियाणा को मान्यता मिली थी पंचायती राज व्यवस्था की, अगर हरियाणा से रिलेटेड पूछता है तो। ओके, आगे देखिए ये कुछ डेट्स हैं वो मैं आपको साथ साथ बता रही हूँ। 24 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे, ट्वेंटी फोर अगस्त 1994 को पंचायती राज में चुनाव के नियम लागू किए गए थे, यानी कि पंचायती राज व्यवस्था को मान्यता तो मिल गई थी लेकिन उससे संबंधित जो चुनाव थे वो उसके नियम नहीं बनाए गए थे। तो चुनाव से रिलेटेड जो नियम बनाए गए थे और जो लागू हुए थे वो कब हुए थे, 24 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को ये पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित चुनाव के नियम लागू किए गए थे। और इस 16 फरवरी उन्नीस को जो ये नियम लागू किए गए थे, इनके अंदर संशोधन किया गया था। जो 16 फरवरी 1994 को इसमें संशोधन किया गया था। ओके, अब ये इसी से ही रिलेटेड देखिए, जो पंचायती राज व्यवस्था तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन हुआ था, वो जो पंचायती राज व्यवस्था है उसे अनुसूची कौन सी थी, अनुसूची पूछी जाती तो 11 थी, और भाग पूछा जाता है तो नौवें भाग के अंदर अनुच्छेद कहाँ से कहाँ तक है, 243 ए से लेकर 243 ओ तक, ये ए से ओ तक के जो हैं वो इसके अंदर क्या मिलता है, पंचायत मिलती है। और इसको पंचायत को संविधान में जोड़ने का इनका उद्देश्य क्या था कि इसे लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण बनाना, यानी कि लोकतंत्र को विकेंद्रीकरण करना, उसका डिस्ट्रीब्यूशन करना, उसे पावर देना, इसका मेन उद्देश्य था, इसका मेन लक्ष्य था। और जिस समय इसे संविधान के अंदर जोड़ा गया था, संवैधानिक दर्जा दिया गया था, उसके अंदर 29 इसके से रिलेटेड टॉपिक्स डाले गए थे, पंचायत को मतलब कार्य दिए गए थे, विषय दिए गए थे 29। अगर आपसे ये ज़्यादा तो नहीं पूछा जाएगा इससे रिलेटेड, बस ये पूछा आपको ध्यान रखना है कितने विषय जोड़े गए थे, कितने विषय दिए गए थे, तो 29 विषय दिए गए थे। 29 में बहुत सारे आते हैं, जैसे गांव के अंदर जो भी कमियां हैं, शौचालय की व्यवस्था करना, पानी की व्यवस्था करना, कुओं की व्यवस्था, सिंचाई की व्यवस्था, और इसके अलावा कृषि से संबंधित कोई, महिलाओं से संबंधित कोई समस्या है, और लड़कियों की शिक्षा को बढ़ावा देना, और छः से चौदह साल तक के बच्चों को मुफ्त शिक्षा देना, और भी बहुत सारे सड़कों की मरम्मत करना, मंदिर का निर्माण करना, विद्यालय बनवाना, बहुत सारे कार्य थे जो पंचायत के सौंपे गए थे। उसके अंदर टोटल 29 विषय उसके अंदर आते हैं। तो ये सारा मैंने आपको बताया है कि जो जब तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था तो उसके अंदर किन किन बातों को शामिल किया गया था। इससे रिलेटेड जो एक दो क्वेश्चन थे वो भी मैंने आपको साथ साथ करा दिए हैं। आप इसको वीडियो को अगर एक बार में समझ में नहीं आते तो आप इसे दोबारा देखोगे ताकि आपको जो भी डाउट्स है वो सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। अब देखिए जो हरियाणा में पंचायती राज व्यवस्था उससे रिलेटेड एक दो क्वेश्चन पॉइंट्स है वो मैं आपको बता रही हूँ। ये हमने अभी पीछे पढ़ा था कि हरियाणा में जो पंचायती राज व्यवस्था उसको मान्यता कब मिली थी, 22 अप्रैल 1994 में आया था हरियाणा में। और अगर ये पूछा जाता है कि हरियाणा के अंदर सबसे ज्यादा ग्राम पंचायत कौन से जिले में है तो किसमें है, यमुनानगर में है, और सबसे कम ग्राम पंचायत फरीदाबाद में है। ये आपको डाटा याद रखना है। सबसे अधिक कहाँ पर है, यमुनानगर में, सबसे कम कहाँ पर है, फरीदाबाद में। अब सबसे अधिक गांव पूछे जाते हैं तो कहाँ पे है, वो भी यमुनानगर में है, और सबसे कम गांव कहाँ पर है, रोहतक में। सबसे कम गांव रोहतक में है, बट सबसे कम ग्राम पंचायत कहाँ पर है, फरीदाबाद में है। ये आपको ध्यान में रखना है। आगे देखिए, अब इस क्वेश्चन के अंदर मोस्टली स्टूडेंट्स, मोस्टली कैंडिडेट्स अटकते हैं। देखिए क्वेश्चन है, जो पंचायत के, जो ग्राम पंचायत है, पंचायत के जो चुनाव लड़ने की आयु होती है वो कितनी होती है, वो ट्वेंटी वन ईयर्स होती है, इक्कीस साल होती है। जब मतदाता 21 साल, जब कैंडिडेट 21 साल का हो जाता है तो वो ग्राम पंचायत का या पंचायत का चुनाव लड़ सकता है। लेकिन यहाँ पर मोस्टली गलती क्या कर देते हैं, हमारे माइंड में क्या रहता है 25 साल ही रहता है तो हम 25 साल ही कर देते हैं। लेकिन ध्यान रखना है, जो 25 साल जो आयु है वो किसकी है, लोकसभा की है। अगर लोकसभा के चुनाव लड़ने की, लड़ना है तो उसके लिए 25 साल होनी चाहिए, राज्यसभा के लिए 30 साल और राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के लिए 35 वर्ष निर्धारित की गई है। बट पंचायत का जो चुनाव है उसकी लड़ने की जो चुनाव लड़ने की जो एज है वो क्या है, 21 ईयर्स है, जो सबसे कम है। और वोट डालने की अगर आयु पूछी जाए तो वो 18 साल है। वोट 18 साल के बाद हम वोट डाल सकते हैं। ओके, अब देखिए जो संवैधानिक जो दर्जा दिया गया था तो उस समय महिलाओं के लिए उसमें एक तिहाई सीटें, वन थर्ड इसका जो सीट्स थी वो महिलाओं के लिए आरक्षित की गई थी। उसके एक तिहाई सीट्स के ऊपर क्या है, महिलाएं चुनाव लड़ सकती थी। और सबसे पहला राज्य अगर पूछा जाता है बिहार, सबसे पहला राज्य था जिसने महिलाओं के लिए 50% सीट्स यानी कि वन बाई टू परसेंट, एक बटे आधी यानी कि जितनी सीट्स थी उसकी 50% जो सीट्स थी, सबसे पहला राज्य कौन सा था, वो बिहार था, जहां पर महिलाओं के लिए उन्हें 50% सीट्स रिजर्व कर दी थी। उसके बाद तो देखिए धीरे धीरे आते गए थे, बढ़ते गए थे, लेकिन सबसे पहला ही पूछा जाता है, सबसे पहला कौन सा था, बिहार राज्य था जिसने 50% सीट्स महिलाओं के लिए आरक्षित की थी, रिजर्व की थी। अब देखिए यहाँ पीछे ये पॉइंट रह गया था, 20 लाख से कम जो हमने वो हमने समितियां पढ़ी थी उसके अंदर एक पॉइंट क्या आया था कि अगर किसी राज्य की जनसंख्या 20 लाख से कम है तो वहां पर उस क्षेत्र के अंदर दो स्तर ही होंगे, प्रथम स्तर और तृतीय तृतीय स्तर। उसमें जो मध्यम स्तर है यानी जो अशोक मेहता जो समिति थी उसकी बातों को ही माना जाएगा, उसमें सेकंड नंबर नंबर का जो लेवल है उसे खत्म कर दिया जाएगा, उसमें दो स्तर पर ही होंगे। लेकिन कहाँ क्या यहाँ पर शर्त रखी गई थी, उस राज्य की जनसंख्या 20 लाख से कम होनी चाहिए। ओके, अब देखिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला क्वेश्चन। अब देखिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है कि जो चुनाव है पंचायत के लिए जो चुनाव है वो कहाँ राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा करवाए जाते हैं। किसके द्वारा? राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा। क्योंकि देखिए जो पंचायत है वो राज्य से संबंधित है, स्टेट से रिलेटेड है, ये केंद्र से रिलेटेड नहीं है। तो जो पंचायत के जो चुनाव है वो नेचुरल सी बात है किससे होंगे, वो राज्य से रिलेटेड ही होंगे। और वहाँ उसमें क्या है, जो चुनाव करवाया जाता है वो, वो किसके द्वारा, राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा ही करवाया जाता है। इस पॉइंट को अच्छे से याद रखना। और इसके अलावा ये भी इंपॉर्टेंट है, हर पाँच साल पर राज्य वित्त आयोग का गठन किया जाता है। किसके द्वारा? राज्यपाल के द्वारा। हर पाँच साल पर, प्रत्येक पाँच साल बाद राज्य वित्त आयोग, वित्त आयोग क्या मतलब जो लेखा जोखा है, जो पैसे से संबंधित जो कार्य हैं वो सारे क्या हैं, राज्यपाल के द्वारा। राज्य वित्त आयोग राज्य से संबंधित होता है, वो पंचायत जो है वो राज्य लेवल की होती है, तो इसलिए क्या है, राज्य वित्त आयोग का गठन किया जाता है और राज्यपाल के द्वारा उसे गठित किया जाता है। और वो सारा जो पैसे का लेखा जोखा होता है, जो सारा कार्य होता है, वो सारा इसकी देखरेख करता है, वो इसका कार्य करता है। तो ये आपका टॉपिक था। ये मैंने आपको जो मेन मेन सारे पॉइंट्स है वो मैंने आपको सारे समझा दिए हैं, अच्छे से क्लियर कर दिए हैं। फिर भी अगर आपको कहीं डाउट है तो देखो मैं आपको एक बार स्टार्टिंग से दिखा रही हूँ। आपको जो पॉइंट अच्छा लगे, इंपॉर्टेंट लगे, आप उसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। स्क्रीनशॉट लेकर या वीडियो को पोस्ट करके भी आप इसे फिर से देख सकते हैं। देखिए मैं आपको सारा फिर से एक बार दिखा रही हूँ ताकि आपके जो डाउट्स है वो क्लियर हो जाएं। आपको वीडियो को अच्छे से देखना है, आपको बीच में इसे स्किप नहीं करना है, आपको इसे पूरा देखना है। और ये समितियां बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आपको ये समितियां जरूर करनी है, एक भी समिति नहीं छोड़नी है। जो समितियां थी इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं समितियों से रिलेटेड, तो आपकी सारी समितियों को आपको अच्छे से करना है। ये इसके बाद तिहत्तरवां संविधान संशोधन आया था, उसके अंदर किन किन बातों को पे मेन फोकस किया गया था वो ये सारी बातें इसके अंदर बताई गई हैं। आगे हरियाणा में जो पंचायती राज व्यवस्था थी वो कब हुई थी, सबसे कम ग्राम पंचायत, सबसे अधिक गांव, ग्राम पंचायत, सबसे अधिक गांव, सबसे कम गांव, ये सारे आपको अच्छे से समझने और अच्छे से करने हैं। ये देखिए सारा ये मैंने आपको फिर से दिखा दिया है। ये सारा जो इम्पोर्टेंट पार्ट था वो आपको अच्छे से करना है। ये आपकी वीडियो कंप्लीट हो गई है। अगर टॉपिक कंप्लीट है, अगर आपको किसी प्रकार का डाउट है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइए। Okay, thank you.